हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Open Study परिवार में एक बार फिर से। सभी को जय हिंद। शाम के बज रहे हैं छः। ये है Vocab चालीसा की नाइन्थ क्लास। अब आपको वोकेबलरी याद भी हो रही है और ऐसी वोकेबलरी जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे हिट करेगी, ठीक है। तो ये सीरीज ऐसे ही चलती रहेगी जब तक आप सभी लोगों का प्यार ऐसे ही बरकरार मिलता रहेगा। जो आप सभी लोग कमेंट करते हो, फीडबैक देते हो, क्लास कैसी लगी, ये कंटिन्यू रखिएगा। अगर ये कंटिन्यू रहेगा तो क्लास कंटिन्यू रहेगी। शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सभी लोग अपना जो कमेंट छोड़ते हैं ये बहुत ज़रूरी है, इसके बिना लोगों को पता नहीं चलता है कि ये सीरीज़ में चल क्या रहा है, कंटेंट कैसा है। आपका फीडबैक बहुत मैटर करता है। सब्सक्राइब करोगे तो आपको हर रोज़ हर तरह की क्लास मिलेंगी, जितनी भी हमारे यहाँ ओरिएंटेड क्लासेस चलती हैं, जैसे लाइव चलती है रात को दस बजे। पीडीएफ या किसी भी तरह के कंटेंट या इन्फॉर्मेशन के लिए दोनों टेलीग्राम चैनल्स आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। शेयर वेयर कर दोगे तो बाकी के लोगों तक पहुंच जाएगी क्लास, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अपनी कहानी। आज की कहानी, आज का, आज की जो क्लास का पहला शब्द है वो है एबंडेंट। एक तो होता है अबाउंड और एक होता है एबंडेंट, दोनों का सेम मीनिंग होता है, जिसका मतलब होता है अधिक, बहुत ज़्यादा, प्रचुर। आपको दस रुपए की ज़रूरत है, आपको सौ का नोट किसी ने पकड़ा दिया तो आपको एबंडेंट पैसा मिला है, ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा। तो एबंडेंट का मतलब होता है प्रचुर या कह सकते हो पर्याप्त, ठीक है। ये आपका एडजेक्टिव की तरह यूज़ किया जाएगा, किसी भी नाउन या प्रोनाउन की अमाउंट को बताने के लिए यूज़ करा जाता है। सिनोनिम्स और एंटोनिम्स में आप देखोगे प्रोफ्यूज एक वर्ड होता है, एम्पल होता है, कोपियस होता है, ठीक है, और एबंडेंट होता है। सफिशिएंट, इनफ, ये तो आप लोगों को पता ही होता है। एक होता है स्पार्स या फिर बेयर या फिर स्कार्स कह सकते हो, कमी, ठीक है। बेयर तो समझते ही हो, बेयरली, बिना किसी चीज़ के, ठीक है। ये होती है कमी आपकी, जब किसी चीज़ की कमी आ जाती है, ठीक है। हाँ, एक तो होता है बहुत ज़्यादा, एक होता है कम। बेयर, मिनिमल, स्पार्स मतलब घटा हुआ, कम, ठीक है। बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, एक एक शब्द के बीस बीस सिनोनिम्स होते हैं, उससे भी ज़्यादा पचास पचास सिनोनिम्स भी हो सकते हैं, बीस तीस चालीस पचास एंटोनिम्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। एब्स्टीमियस क्या होता है? एब्स्टीमियस, A B S T E M I O U S, ये होता है एक ऐसा व्यक्ति जो पेशेंट है। पेशेंट का मतलब मरीज नहीं, पेशेंट का मतलब धैर्यशील, संयमी, समझदार, प्रूडेंट जिसको कहते हैं, जिसके अंदर विवेक है, संयम है, ठीक है। सोबर कह सकते हो, सेल्फ डिनाइंग कह सकते हो कि अगर उसको कोई चीज़ ऐसी है जो बर्बाद करने वाली है वो उसको मना कर देगा कि नहीं भाई मैं अभी थोड़ा सब्र रखना चाहता। ये भी आपका एडजेक्टिव की तरह यूज करा जाता है, ठीक है। संयमी, सेल्फ डिनाइंग या सोबर कह सकते हो, सीधा साधा गंभीर व्यक्ति। प्रूडेंट भी कह सकते हो। एक होता है एडिक्ट, जो किसी भी चीज़ का आदी है, उसको उतावलापन चढ़ा रहता है हमेशा कि यार मुझे तो ये काम करना है, मुझे ये काम करना है। एक होता है ऐसा व्यक्ति जिसको थोड़ा सब्र होता है कि कोई बात नहीं, अभी नहीं तो आगे कर लेंगे, अभी नहीं तो नेक्स्ट टाइम कर लेंगे, लेकिन इसको तुरंत ही सब कुछ चाहिए। एडिक्ट होता है, आदी हो जाना, इंडल्जमेंट, ठीक है। एक होता है आदि किसी भी काम का, ठीक है। इंडल्जमेंट होता है किसी भी चीज़ में घुस जाना, है ना, उसमें बहुत ज़्यादा इंडल्ज हो जाना। एब्जर्ड तो आपको पता ही है, एब्जर्ड होता है एकदम बाहियात, डिस्गस्टिंग, बेतुका, नॉन सेंसिबल, जिसका कोई सेंस नहीं होता है, ठीक है। एडजेक्टिव की तरह आप इसको यूज करोगे, ठीक है। बेतुका होता है, बेतुकापन नहीं होता, सिर्फ बेतुका होता है, ठीक है, सिर्फ बेतुका, हाँ। एब्जर्ड, एब्जर्ड का मतलब होता है क्रेजी, यानी कि एकदम पागल आदमी, ठीक है। वियर्ड होता है ऑकवर्ड, अजीब सा। एक्सेंट्रिक होता है एकदम उन्माद कह सकते हो, पागल, ठीक है, हाँ। और डिसगस्टिंग कह सकते हो, नॉन सेंसिबल कह सकते हो, जिसमें कोई सेंस नहीं होता है। एक होता है आपका सजेशियस, मतलब ज्ञानी, बुद्धिमान कह सकते हो, ज्ञानी या फिर बुद्धिमान, समझदार, ज्ञानी, बुद्धिमान, समझदार, सेंसिबल। नॉन सेंसिबल हो जाएगा आपका ऊपर वाला, यहाँ पे चाहो तो लिख लीजिएगा नॉन सेंसिबल, ठीक है भाई, हाँ। एब्यूज होता है अपशब्द, जब हम किसी के बारे में कुछ बुरा बोल रहे होते हैं, बुरा, ठीक है, गाली भी कह सकते हो, अपशब्द, गाली कह सकते हो, ठीक है। ये आपका वर्ब की तरह भी यूज किया जा सकता है, गाली देना, नाउन की तरह भी यूज किया जा सकता है अपशब्द, ठीक है, या फिर गाली। जैसे यहाँ पे कह सकते हो कस वर्ड, कस वर्ड का मतलब होता है फालतू वर्ड्स बोलना। एक्सप्लेवियस, एक्सप्लेटिव्स, एक्सप्लेटिव्स का भी मतलब होता है क्रिटिसिज्म भी बोल सकते हो, ठीक है। क्रिटिसिज्म होता है, अब्यूजेस, बुराइयां होती हैं ना, कुछ भी बुरा बोलते हैं किसी के लिए। एक होता है एक्लेमेशन, मतलब प्रशंसा। एक्लेमेशंस का मतलब होता है प्रशंसा, बढ़िया बातें, अच्छी बातें बोलना। फ्लैटरी होता है चापलूसी भरा, एबिस होता है बहुत गहरा, एबिस का मतलब होता है बहुत गहरा, ठीक है, खाई या फिर गहरा बोल सकते हैं। ये आपका एडजेक्टिव भी हो सकता है, ठीक है, ये आपका नाउन भी हो सकता है, है ना। हाँ, abyss A B Y S S. Fissure हो जाएगा, गॉर्ज हो जाएगा, काज्म हो जाएगा, ऑबिज्म हो जाएगा, ये सारे के सारे इसके गहराई के सेंस में इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है। बॉटम लिख सकते हो, बॉटम भी होता है इसका आंसर सिनोनिम में। एंटोनिम्स में आता है सुपरफिशियल, ऊपरी। सुपरफिशियल का मतलब होता है ऊपरी, ठीक है, बाहरी, ऊपरी या फिर बाहरी कह सकते हैं, शोल, ठीक है। शैलो होता है छिचला, छिचला मतलब बाहरी, जो ऊपर ऊपर का सतही जिसको बोलते हैं ना, सतही होता है वो होता है। एक्सेंचुएट क्या होता है भैया? एक्सेंचुएट करना होता है किसी को प्रेशराइज करना या बल देना, मतलब जोर देना, ठीक है। पंक्चुएट करना, एक्सेंट करना, फीचर करना होता है एक्सेंचुएट, ठीक है। एक्सेंचुएट मतलब जोर देना, ठीक है। वर्ब की तरह यूज करोगे आप, जैसे पंक्चुएट करना होता है किसी को, <clears throat> ठीक है, पंक्चुएट करना कि भाई तुम्हें ऐसे करना चाहिए, तुम डेली टाइम पर आया करो, तुम ऐसे करा करो, तुम वैसे करा करो। एक्सेंट होता है उच्चारण, ठीक है, अच्छे से बोलना किसी चीज़ को, उच्चारण, ठीक है। फीचर होता है किसी को सुविधाजनक बनाना, उसको फीचरिंग करना, है ना, कि तुम्हें ऐसे करना चाहिए, मतलब उसमें चार चांद लगाना। एक होता है ट्राइबलाइज करना, तुच्छ बनाना, हीन बनाना, हीन बनाना। एक तो होता है एक्सेंचुएट, बल देना, जोर देना, ठीक करना, सही करना। एक होता है डिवैल्यू करना, है ना, हीन बनाना, तुच्छ बनाना, है ना, डिस्पराग करना, है ना, किसी को बेकार बनाना, उसकी वैल्यू कम करना। डिवैल्यू मतलब उसकी वैल्यू घटाना। डिस्पराग मतलब भी होता है किसी के बारे में, किसी की कमजोर, मतलब आ, उसकी शक्तियों को घटाना कह सकते हो, उसको उसकी वैल्यू कम करना बोल सकते हो, उसको अपमानित करना भी डिस्पराग होता है। ट्राइबलाइज तो ट्राइबल से बना हुआ है, ट्राइबल होता है तुच्छ, ट्राइबलाइज मतलब उसको तुच्छ बनाना, हीन बनाना ये होता है। एब्सॉल्व होता है जैसे कि आप पे कोई क्रिमिनल चार्ज लगे हुए हैं, कोई भी ऐसा एक्यूज आरोप लगा हुआ है और आपका केस सॉल्व होने के बाद फिर अब आपको छोड़ दिया कि तुम जाओ भैया, जा सकते हो घर पे वापस, ठीक है। तो एब्सॉल्व को आप ट्रिक से भी याद कर सकते हो चाहो तो, इसकी ट्रिक भी है, कई सारे वर्ड्स की ट्रिक होती है पर मैं बता नहीं पाता, कोई बात नहीं। दोष मुक्त करना, ये होता है किसी को दोष मुक्त करना, यानी कि उसको फ्री कर देना, एक्सोनरेट करना, वर्ब की तरह यूज करोगे आप इसको, ठीक है। हाँ, एक तो होता है एक्सकल्पेट करना, एक्विट करना, रेलेंट करना, फ्री करना, एक्सोनरेट करना।
ठीक है, रिहा कर देना। अब सॉल्व, एब्सॉल्व को आप ऐसे ट्रिक से याद कर सकते हैं, अब सॉल्व, अब आपका केस सॉल्व हो गया है, अब आप जा कर के जो है अपना घर पे समय बिता सकते हो, आपको रिहा किया जाता है। किसी को दोष से मुक्ति दे देना होता है, अब तुम्हारा जो केस था वो सॉल्व हो गया, अब तुम घर जा सकते हो, एब्सॉल्व। इंडिक्ट होता है, इम्पीच होता है, बाइंड होता है। ये होता है आरोप लगाना, आरोपित करना, आरोपित करना, आरोप लगाना, ठीक है। इंडिक्ट, इम्पीच, बाइंड। एब्जॉर्बिंग होता है दिलचस्प। एब्जॉर्बिंग मतलब तल्लीन होने वाली कोई चीज़, ऐसी कोई चीज़ जिसमें आप बहुत ज़्यादा मगन हो जाते हो, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। जैसे कि आप कोई भी फेवरेट चीज़, जैसे कोई मूवी देखते हो तो मूवी देखना आपका फेवरेट हो सकता है, कुछ भी आपका फेवरेट हो सकता है, ठीक है। तो एब्जॉर्बिंग होता है दिलचस्प, बहुत इंटरेस्टिंग, मज़ेदार, इन्वॉल्विंग, ग्रिपिंग, इंटरेस्टिंग, ठीक है। एडजेक्टिव की तरह, ये क्वालिफिकेशन है तो क्वालिफिकेशन की तरह ही यूज़ करा जाएगा, ठीक है। इन्वॉल्विंग, ग्रिपिंग या इंटरेस्टिंग, है ना। एक होता है ड्रूगरी, बहुत ही बेकार, ड्रूगरी होता है घटिया। मोनोटोनस होता है उबाऊ, बेकार, थकाऊ, बोलते हैं यार ये तो बंदा उबाऊ है, इससे तो बोरिंग फील होता है हमें। डल होता है बेकार, नॉट इंटरेस्टिंग, ठीक है, डिसइंटरेस्टिंग कह सकते हो या तो ये तो बेकार चीज़ है, बाहियात, ठीक है भाई। ऐसे करके बताओ, आ रही हैं चीज़ें समझ में यहाँ तक? अकॉम्प्लिस क्या होता है? एक तो अकॉम्प्लिस होता है सीई, जिसका मतलब होता है लास्ट में एस एच की जगह सीई लिखा होता है, अकॉम्प्लिस, जिसका मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो गलत काम में आपका साथ निभाता है, उसको अकॉम्प्लिस कहते हैं, ठीक है, पार्टनर इन क्राइम। लेकिन एक होता है accomplish, A C C O M P L I S H. Accomplish का मतलब होता है किसी भी काम को पूरा करना या अपने टारगेट को, लक्ष्य को प्राप्त करना, ठीक है। टारगेट को, लक्ष्य को प्राप्त करना होता है, वर्ब की तरह यूज करा जाएगा ये, समझे? हाँ, आगे बात समझ में। सिनोनिम्स में देखोगे यहाँ पर जैसे ट्रियम्फ है, ठीक है, विक्ट्री होता है विजय, सक्सीड मतलब सफल, अटेन मतलब होता है प्राप्त करना, ठीक है, सफल होना, सफल होना, ये इसका मीनिंग हो जाएगा, समझ गए? तो ये इसके सिनोनिम्स हो गए। एंटोनिम्स में देखोगे कोलैप्स मतलब धराशाही होना, धराशाही होना, डेटर का मतलब होता है छोड़ देना, टालना कह सकते हो। फोरसेक मतलब त्यागना होता है कि आप किसी भी चीज़ को त्याग दे रहे हो। आपने कोई लक्ष्य, कोई गोल प्राप्त किया, आपने कहा कि यार अब तो छोड़ देते हैं, इससे कुछ नहीं होने वाला, उसको कहते हैं कोलैप्स, डेटर या फोरसेक, ठीक है। एक होता है विजयी, सक्सीड, ट्रम्प, अटेन, ये सारे के सारे सिनोनिम्स होते हैं। उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ ही गया होगा। क्लियर है? अकॉर्ड होता है सहमति, अनुमति, सहमति कह सकते हैं अकॉर्ड, ठीक है। नाउन की तरह आप इसको यूज करोगे। अकॉर्डेंस भी होता है, अकॉर्डेंस भी बोल सकते हैं, ठीक है। अकॉर्डेंस भी सहमति होता है, कंफर्मिटी भी होता है, यूनिशन होता है, और एक होता है कॉन्सोनेंस। कॉन्सोनेंस मतलब जब आप किसी भी चीज़ से सहमत हो जाते हैं, एग्रीमेंट कह सकते हो, कंसेंसस भी कह सकते हो, आम सहमति, ठीक है, कॉन्सेंसस भी कह सकते हो, कॉन्सेंसस भी कह सकते हो, आम सहमति, इसको कहते हैं आम सहमति। जब सब लोग एक चीज़ पे सहमत हो जाते हैं, एग्रीमेंट है ना, कॉन्सोनेंस भी होता है। एक होता है डिनायल, डिनायल या डेनियल कह सकते हो, डिनायल पढ़ते हैं इसको, डिसएग्रीमेंट, डिस्कॉर्ड कहते हैं, मतलब असहमति कह सकते हो, असहमति कह सकते हो, ठीक है। हाँ, बस ये हो गए आज की क्लास के सारे के सारे वर्ड्स कंप्लीट। यानी कि लगभग आपको इसमें 70 से 80 वर्ड्स तो मिनिमम मिलते ही मिलते हैं। टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स का कलेक्शन तो 90 प्लस होता है, लेकिन आप उसको फिल्टर भी करोगे तो कम से कम आपके पास मिनिमम वर्ड्स का कलेक्शन जो पहुंचता है वो आपके पास 70-80 वर्ड्स तो मिनिमम पहुंच ही जाते हैं, ठीक है। अब जब हम इस सीरीज़ में सिर्फ कंटेंट की बात करते हैं तो बहुत टाइम, मतलब कम टाइम में ज़्यादा कंटेंट आप तक पहुंच जाता है। मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप एक दिन में 500 वर्ड याद करो, 400 करो, कोई मतलब नहीं है। पढ़ाई को पूरा समय दो। लगभग आपको जैसे मान लो कि आपको 6 महीने एक साल देना है, तो आप डेली अगर 10 वर्ड भी पढ़ते हो तो आपके पास बहुत सारे वर्ड्स हो जाएंगे। रिवाइज हर रोज हर हफ्ते करना है, जैसे कि आपको बना रहे, ठीक है। तो एक साथ पढ़ने से अच्छा है कि थोड़ा थोड़ा हर रोज पढ़ो। डेली खाना खाते हैं ना, एक साथ इतना इतना सा खाना या इतना सा खाना, इतना एक साथ तो नहीं खा लेते आप, 2 साल का खाना एक साथ तो नहीं खा लेते। यही चीज़ आपको स्टडी पे अप्लाई करनी है। अगर आप स्ट्रेस फ्री रहना चाहते हैं, एक लंबा समय बनाओ, छोटा छोटा स्टडी करके थोड़ा थोड़ा लंबे समय तक पढ़ो, ठीक है। एक साथ पढ़ोगे तो स्ट्रेस भी ज़्यादा होगा और कुछ भी हाथ नहीं लगेगा, ठीक है। तो हर रोज़ 10 से 15-20 मिनट की क्लास में आपको कुछ ना कुछ वर्ड कलेक्शन मिल जाता है। रेगुलर उसको लिखते चलो, रिवाइज करते चलो। बाकी आप सभी को पता ही है, Open Study एप्लीकेशन पर हमारी प्रीमियम क्लासेस चलती हैं। अगर आपको फाउंडेशन बैचेस जो है ज्वाइन करने, ये दोनों टेलीग्राम चैनल्स हैं, कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब ये आपका काम है, अपने आप कर लेना, ठीक है। चलो, thank you so much, bye bye, take care, see you later.